अहमदनगर में रविवार रात कपड़ा व्यापारी के घर में लगी लिफ्ट दावत के दौरान केबल टूटने से गिर गई है। हादसे में चार महिलाओं सहित छह लोग घायल हो गए। सभी घायलों को हापुड़ रोड दुआ नर्सिंग होम में भर्ती करा दिया गया। लिसाड़ी गेट के अहमदनगर गली नंबर चौदह निवासी आस मोहम्मद सपा नेता और पूर्व पार्षद हैं। उनका कपड़े का बड़ा व्यापार है। उन्होंने अपने चार मंजिला मकान में लिफ्ट लगा रखी है, जिसका संचालन रिमोट से होता है। रविवार रात घर में ईद की दावत थी, जिसमें आस मोहम्मद के बेटे साकिब के ससुराल पक्ष के लोग जैदी फार्म से आए हुए थे। आसपास के लोग भी मौजूद थे। साकिब के ससुराल पक्ष की हीना पत्नी असलम, उनका चार साल का बेटा अजान आस मोहम्मद का कारीगर जैद निवासी अहमदनगर सास अलीशा फरहीन और नफीसा लिफ्ट से चौथी मंजिल पर जा रहे थे कि रात करीब साढ़े ग्यारह बजे तीसरी मंजिल पर पहुंचते ही अचानक केबल टूट गया और लिफ्ट नीचे गिर गई। धमाके की आवाज से लोग लिफ्ट के पास पहुंचे और सभी को लिफ्ट से निकाला और हापुड़ रोड स्थित दुआ नर्सिंग होम में भर्ती करा दिया गया। सभी की हालत खतरे से बाहर बताई गई है। सूचना मिलने के बाद सपा सरधना विधायक अतुल प्रधान, सपा महानगर अध्यक्ष आदिल चौधरी, बाबर कस्सार, बसपा मेयर प्रत्याशी हशमत मलिक, वार्ड नंबर चौरासी के पार्षद प्रत्याशी शहजाद और गुड्डू घायलों का हालचाल जानने के लिए अस्पताल पहुंचे। कोतवाली अमित राय ने बताया कि हादसे की सूचना मिली थी, कोई शिकायत नहीं की है। यदि तहरीर आती है तो कार्रवाई की जाएगी। चीख पुकार के बीच दौड़े लोग लिफ्ट गिरते ही घर में चीख पुकार मच गई थी। परिजन और रिश्तेदारों संग आसपास के लोग भी दौड़कर पहुंच गए। सभी ने घायलों को निकालने में मदद की और घायलों को गाड़ी से लेकर अस्पताल पहुंचे। दो साल पहले भी हुआ था हादसा। स्थानीय लोगों ने बताया है कि करीब दो साल पहले लखीपुरा निवासी कपड़ा व्यापारी फिरासत के घर में लगी लिफ्ट भी गिर गई थी। हादसे में मोहल्ले के ही एक बच्चे की मौत हो गई थी। पुलिस से शिकायत तो की गई, लेकिन बाद में दोनों पक्षों में समझौता हो गया था।